किसान भाईयो आज मैं आपको कपास में गुलावी इल्ली जिसको पिंग बॉल बॉर्म बोलते हैं उसकी रोक थम के बारे में बताऊंगा किसान भाई है, गुलावी सूंडी के कारण कापाज में कापी अधिक चती पोचती है इस कीट की जो प्रोड होती है, मादा प्रोड फूलों पर प्त्यों की निश्चली सते पर अंडे देती है अंडे सेने के दो दिन बाद लार्वा निकलते हैं और लार्वा फूलों को खाते हैं और गूलर में बॉल में छिद्र करके अंदर के भाग को खाते हैं जिसके कारण गूलर या बॉल गिर जाते हैं अंदर सड़ने लग जाते हैं और संक्रमित हो जाते हैं जिसके कारण किसान सबसे पहले हमें फसल चक्र अपनाना है यानि यह की खेत में लगातार कापास नहीं होगा एक बात दूसरी बात हमें रिफ्यूजिया यानि कापास जो बीटी काटन है उसके आसपास नान बीटी काटन की तीन से चार कातारे लगाएं यानि 20-30 बीटी काटन के साथ 20-30 नान-बीटी काटन हमें लगाना है इसके बाद हमको नियमेत रूप से इसकी गुलावीली की निगरानी करनी है उसके लिए बीच की भुवाई के 45 दिन बाद फेरोमेंट्रेप दो पिरती ये कड आप लगाएं इसमें नर पतंगे आएंगे तो हमें पता चलेगा कि हमारे खित में पिंक बालबॉरम का पृकुप हो रहा है या नहीं इसके बाद बीज भॉवाई के 60 दिन बाद नीम तेल 5 ml पितिलीट रपानियम खोलकर एक श्रकाव नीम तेल करें इसके बाद पिंग बॉल वारूम का प्रिकोप आर्थिक छती इस्तर या एटियल एकोनोमिक थ्रेस्वोड लेवल से उपर जाने पर हम राशायने केट ना सकते हमां को प्योग कर सकते हैं इसके लिए आप बीज डेंडूों को देखें बीज डेंडू में दो डेंडू या दो बाल शती घ्रिस्ट मिलें तो एटियल के ऊपर इसका प्रिकोप हो चुका है या जो हमने फेरोमें ट्रेप लगाएं यदि आठ प्रोड पिरते दिन तीन तक लगाता रहा हैं तो यह से फिजटवर civिलें यूए फैयां फिजटेर प्रते लृँटे लिटर पाणिया मुझा दार्यच फिजटर सेर्श चुका हो प्रेंडू के स्पूर्च महते में साइपर्मेथिन दास प्रसेंड क Ende Newton पानिया फैन बेल रेट एक एमल प्रिती लेटर पानियम घोल कर छिड़काओ करें यह सी आई शीयर नागपुर की रिकमंडेसंद हैं उनके अनुसारा में पिंक बॉल वार्म का एक एक रित प्रबंदन करना है सांत में किसान भाईयो फसल की हर्वेस्टिंग के बाद उसकी चुनाई के बाद खेत में रोटा बेटर नहीं चलाएं सबसे पहले खेत में जो काठी है उसकी लकडी है उसको केच से काटे और तुरांट जो भी उप्योग करना आप उप्योग कर लें या नश्ट कर दें यहिर्दी जो ऊपड़ी रहेंगी उसमें रोटा वेटर चला द तोगी बहुत बहुत धन्यवाद